देखिए रेड अलट का असर आज भी रहेगा 24 गंट के लिए हमने 6 जलों में रेड अलट रखा हुआ है और पिछले 24 गंट में पूरे प्रदेश में वाइड स्प्रेड बारिस हुई है बिलासपूर जिली में सबसे ज्यादा बारिस हुई है बर्ठी में 213 मिलिमेटर एक्स खासकर जो सिम्ला में भी इमेडियेट उसके बाद जो स्पेल हुआ है एक गंटे का आज सुबह वो काफी इंटेंट स्पेल था करीब 62 मिलिमेटर पर साथ जो एक गंटे में रिपोर्ट हुई है और करीब गी 6 सेंटी मेटर पर साथ परावर से अभी को जो स्पेल रहा है और पूरे प्रदेश में हमने आज एलेट रखा है छे से साथ जिलो में उसमें सिर्मावर, सोलन, सिम्ला, बिलासपूर, मंडी, हमीरपुर और कांगडा इन जिलों में आज भी हमने रेड एलेट लखा हुआ है कल से वारिसों में ओबरॉल कुछ कमी आएगी इमाचल में इ बलकि ज्यादा हो जाएंगे वाब क्योंकि काफी हाई प्रोविल्टी एंजिनों की और इंज है हलांकि कल भी बारिसों में लेकिन जैसे मैंने कहा कि कुछ उसमें कमी आएगी कल बारिस में ओबरॉल लेकिन आज रेड अलेट है कल और इंज अलेट हमने रखा हुआ है और इसके बाद फिर बारिस में और कमी आएगी 25-26 के आसपास और फिर निरंतर कमी आने की समाव देखिए अभी तो पस्चिमिक्सो और मौनजून दोनों है इसकी बज़ से यह लंबा स्पल है और इंडेंस है उसके बाद पस्चिमिक्सो का असर रहेगा 25-26 तारीक तक उसके बाद फिर जो है उसका असर कम हो जाएगा देखिए रेड अलट का असर आज भी रहेगा 24 गंटी के लिए हमने 6 जलों में रेड अलट रखा हुआ है और पिछले 24 गंट में पूरे प्रदेश में वाइट स्प्रेड बारिस हुई है विलासपूर जले में सबसे ज़्यादा वारिस हुई है बर्थी में 213 मिल्यमेटर एक्स्ट्रेमली हाई रिन फॉल है उसके बाद भी विलासपूर में कई पॉकेट में एरियाज में रेज भरी हेवी रिन फॉल हुई है उसके बाद फिर सिमला जिला है जहानब पे 25 गंट पर साथ जो है एक घंटे में रिपोर्ट हुई है और करीब की छे सेंटीमेटर पर साथ परावर से अभी को अला जो स्पेल रहा है और पूरे प्रदेश में हमने आज अलेट रखा है छे से साथ जिलों में छे जिलों में उसमें सिर्मावर, सोलन, सिम्ला, बिलासपूर, मंडी, हमिरपूर और कामड़ा इन जिलों में आज भी हमने रेडर रेट लखा हुआ है कल से वारिसों में ओबरॉल कुछ कमी आएगी माचल में इसके साथ साथ में क्योंकि आज ये पूरा दिन कंटिनुटी हैर इन फॉल की बेरी हैवी टू एक्स्टेमली हैवी तो इससे जो जो भी इंपेक्ट रहेंगे बलकि ज़्यादा हो जाएंगे वाब क्योंकि काफी हाई प्रोबिल्टी एंजिनों की अरेंज है हलांकि कल भी बारिस होगी लेकिन जैसे मैंने कहा कि कुछ उस तरकम्यानी की समाव देखिए अभी तो पस्टिमिक्सों और मौन्जूं दोनों है इसी वज़ से यह लंबा स्पल है और इंडेंस है उसके बाद पस्टिमिक्सों का असर रहेगा पच्छिस और च्छिस तारीक तक उसके बाद फिर जो है उसका असर कम हो जाएगा झाल झाल